अगले पंद्रह दिन में महाराष्ट्र में चुनाव होने हैं और 20 तारीख से पहले महाराष्ट्र के कांग्रेस अलग अलग नेता महाराष्ट्र में आए हुए हैं। हर जगह कहीं डैमेज कंट्रोल शुरू है तो कहीं कांग्रेस कार्यकर्ताओं के पीछे रहने की या फिर उन्हें केडर एनकरेज करने के लिए अलग अलग प्रयास शुरू है। हमारे साथ छत्तीसगढ़ के पूर्व उप मुख्यमंत्री सर है टी एस देव सर। कांग्रेस एक तो दिख रहा है कि एमवीए साथ में भी सब कुछ जो सीट डिस्ट्रीब्यूशन थे वो एकदम फाइनल स्टेज पे ऑलमोस्ट क्लियर हो चुके हैं। अब अगली रणनीति क्या रहेगी इस विधानसभा चुनाव के लिए, स्पेशली जब पिछले कुछ चुनाव थे, मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो या फिर हरियाणा का हो, जहां कांग्रेस को एन वक्त पे बैकफुट पर जाना पड़ा।
जम्मू कश्मीर भी जोड़ लीजिए, उसके पहले तेलंगाना, कर्नाटका भी जोड़ लीजिए, जहां सफलताएं मिली। तो ठीक है, कहीं कमी रह जाती है, कहीं सफलता मिलती है। और भाजपा के ऑपरेशन कमल से भी लड़ना है, ईडी IT से भी लड़ना है, चुनाव आयोग से भी लड़ना है। तो ये सबसे सिर उठा के लड़ने के लिए लोगों के पास हम लोग जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी जा रही है, हमारी टॉप लीडरशिप जा रही है। राहुल जी विशेष रूप से भारत जोड़ो यात्रा के बाद में उनने ये सिलसिला जारी रखा है लोगों से संपर्क करने का। तो इनकी ये सारी जो स्ट्रेटजी है, एक capture of institutions, national institutions के साथ फाइनेंशियल जो दुरुपयोग हो रहा है in terms of Operation Lotus etcetera, which we have, हम लोगों ने महाराष्ट्र में भी देखा और जगह भी देखा, लोगों के पास जाके हम उनका विश्वास लेना चाह रहे हैं। उसमें कुछ सफलता भी मिली है। साथ आने के लिए भी कांग्रेस ने पहल की कि अकेले नहीं लड़ना, अलायंस के माध्यम से लड़ना। इंडिया अलायंस बना, महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी के नाम पे अलायंस काम कर रहा है, जो इंडिया अलायंस के पार्टनर्स हैं, पार्टीज हैं। इन सबको साथ लेके कांग्रेस अपनी ओर से पहल कर रही है, एलोकेशन ऑफ सीट्स में बात करके अब जीतने की दिशा में आगे बढ़ना। तो कांग्रेस जहां लड़ रही है वहां कांग्रेस के कैंडिडेट को पूरी तरह से सपोर्ट करना, जहां एमवीए के साथ ही लड़ रहे हैं वहां कांग्रेस के कैडर पूरा उनको सपोर्ट करना, और उसी तरह से एमवीए के पार्टनर्स का सपोर्ट लेना जहां कांग्रेस के कैंडिडेट्स हैं। तो ये स्ट्रेटजी लेके, ये इनिशिएटिव लेके हम लोग काम कर रहे हैं।
देखो, पंद्रह दिन बाकी है वोटिंग के लिए, जो सीट डिस्ट्रीब्यूशन है वो तो ऑलमोस्ट हो चुका है, लेकिन एक बात अभी तक सामने नहीं आ रही है कि यूबीटी शिवसेना और कांग्रेस इनके बीच जो खींचातानी हो रही थी सीट के सीट को लेकर, तो क्या आपको लग रहा है कि just because of MVA and just because of other alliances alliance partners कि आपको इस बार कम सीटें लेनी पड़ी महाराष्ट्र में?
कम ज़्यादा की बात नहीं है। जब आप एक परिवार में चले गए, अब एमवीए के परिवार में चले गए, तो फिर एमवीए को 288 सीट मिली है, एक भाई को कितना मिला, दूसरे भाई को कितना मिला, ये बहुत छोटी बात है।
लेकिन कांग्रेस तो बड़ा भाई था इस सब में अभी के अभी के अगर हम आंकड़े देखें तो।
भाई हैं, छोटा बड़ा कहने से दूसरी बातें हो जाती हैं।
ओके।
भाई हैं और इस परिवार में हम के हमारे सबसे बड़े तो Sharad Pawar जी हैं। उम्र में देखिए,
हम्म।
इस लेवल पे देखिए, महाराष्ट्र में अगर आप देखिएगा तो सीनियर मोस्ट लीडर, चाहे महाविकास आघाड़ी हो चाहे युति हो, सब में सबसे माननीय और सबसे सीनियर लीडर Sharad Pawar जी हैं।
लीडर। हम्म।
तो हम तो घर का मुखिया उनको मान के चलेंगे एक तरह से कि परिवार में सबसे उम्र दराज कौन है।
तो
बाकी जिम्मेदारियां हैं, अपनी अपनी जिम्मेदारियां हम लोगों ने ले रखी हैं। जहां जहां पार्टी सिंबल पे चुनाव लड़ना है वहां पार्टीज अपने ऑर्गेनाइजेशन के साथ एमवीए के बाकी परिवार के साथियों को साथ लेके चुनाव लड़ेंगे।
तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है। आप कह रहे हो कि चलो ठीक है, छोटा बड़ा कोई नहीं भाई है, लेकिन पवार को आप अगर इस घर का मुखिया बताते हो तो क्या कांग्रेस इस पे मतलब राजी है कि महाराष्ट्र का पॉलिटिक्स कांग्रेस या फिर एनसीपी और या फिर एमवीए की तरफ से पवार हैंडल करे?
वो हैंडल कर ही रहे हैं।
He is handling, okay.
He is handling over decades.
Hmm.
Politics in Maharashtra, he is handling over decades.
Specially I am talking about MVA. Hmm.
Congress अपना कंट्रीब्यूशन देती है।
Hmm.
हमारे पार्टी प्रेसिडेंट हैं नाना पटोले जी। आप देखिए, आपने कहा कि कौन छोटा बड़ा, तो सब साथ बैठते हैं, तीनों लीडर्स आपको दिखते हैं।
Hmm.
यहाँ पीसीसी की तरफ से नाना पटोले जी दिखते हैं, हमारे Sharad Pawar जी दिखते हैं, उद्धव जी दिखते हैं। आप मीडिया वाले जब फोटो प्रिंट करते हैं तो किन को करते हैं? किसी एक को नहीं करते, तीनों को करते हैं, तीनों साथ में बैठे हुए हैं। तो बुजुर्ग जो उम्र में रहते हैं उनका तो हमारी भारतीय संस्कृति सभ्यता में मान्यता होती ही है।
एक बताइए मुझे कि क्या अगर एमवीए साथ में आके 145 का जो मैजिक फिगर है वो अगर क्रॉस करती है तो क्या ये मुखिया ही सीएम फेस डिसाइड करेंगे?
सब मिलके करेंगे।
तो इफ इज अ मुखिया तो उनके पास ज्यादा हक होगा।
जैसे परिवार, ये कैसा मुखिया हमने देखा कि अपने आप में नहीं कहता उठो तो उठो, बैठो तो बैठो, सबसे बात करते हैं।
हाँ, ओके।
मुखिया घर का कौन माना जाता है?
हम्म।
जो सबको लेके चलता है। As the elder statesman, age says it, experience says it, तो उस हिसाब से जो वो काम करते हैं वो हमने क्या देखा? अगर एक तरफ का होता तो ये साथ ही नहीं आते। सब मिलके कर रहे हैं तभी तो साथ है ना।
तो एक सबसे बड़ी अ, अभी की चैलेंज तो ये है कि आज शाम तक कुछ फॉर्म्स विड्रॉ होने हैं, इसलिए डैमेज कंट्रोल चल रहा होगा अलग-अलग जगह। तो सबसे बड़ी बात यह है कि कांग्रेस और शिवसेना यूबीटी के बीच जो सीट बंटवारे में खींचतान चल रही थी वो अगर लेट्स कंसिडर कि वो अगर नॉर्मल हो गई होगी, लेकिन एक बात तो सामने आ रही है कि जैसे लोकसभा में सांगली पैटर्न का जिक्र हुआ था कि सांगली में वहाँ के जो निर्दलीय थे वो चुन के आए, कांग्रेस के लीडर ने आपके वहाँ पे जो कदम थे विश्वजीत कदम, उन्होंने शिवसेना का यूबीटी का कैंडिडेट था उसे हेल्प नहीं की, इनके पीछे कैडर पूरा पूरा खड़ा कर, खड़ा कर दिया। तो क्या महाराष्ट्र में विधानसभा में इस तरह का चित्र आपको दिखाई देगा इस बार?
आप बीजेपी में देखिए, एमवीए की तरफ ज्यादा ध्यान जाता है सबका।
तो आप तो एमवीए के लीडर है आप, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
आप युति, हाँ, क्योंकि आपने सबका नाम लिया, आपने युति का भी नाम लिया, शिवसेना का भी नाम लिया, तो केवल कांग्रेस क्या कर रही है इसके साथ साथ आप देखिए कि वहां क्या हो रहा है।
हाँ जी।
ऐसा प्रेजेंटेशन कई बार मीडिया में हो जाता है ऐसे प्रश्नों के माध्यम से कि सिर्फ कांग्रेस एक ऐसी पार्टी है जो ऐसी स्थिति में अपने आप को पाती है। एक होलिस्टिक पिक्चर, एक पूरा पिक्चर, क्योंकि आप नेशनल मीडिया हैं तो नेशनल मीडिया में नेशनल लेवल के व्यूअर्स के सामने होलिस्टिक पिक्चर, पूरा पिक्चर एक जाना चाहिए कि क्या हो रहा है, वहां क्या हो रहा है कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा,
तो वो देवेंद्र जी ने क्लियर कर दिया कि शिंदे के इसमें जा रहे वो, मतलब
उन लोगों का सीट, सीट शेयरिंग में, सीट शेयरिंग में क्या होने वाला है, वहां पर कैसा, तो वैसा हर जगह होता है। पोजिशनिंग अपने पार्टी वर्कर्स के लिए आप पोजीशन अपने आप को करते हो ये कोशिश करके कि बेस्ट पॉसिबल डील परिवार के उस सेक्शन को मिल जाए।
जी।
वहाँ अजीत पवार जी का फैक्शन है, उनकी क्या स्थिति है, मिनिस्ट्री नहीं मिली, एक ही सीट जीत के गए, उन, उन लोग कितना खुश हैं ना खुश हैं छोड़िए।
हम्म। हम्म।
फिर शिंदे जी, इनको कितनी मिलेगी, हम तो अब चीफ मिनिस्टर हैं, चीफ मिनिस्टर के हिसाब से हमारी सीट इतनी आई और उसी सीट के हिसाब से अब हमको कितना मिलेगा, पहले हमारे कितने एमएलएज थे, शिवसेना के हिस्से थे, शिवसेना के हिस्से से ऑपरेशन लोटस में एक, एक, एक और एंटिटी बन गई शिवसेना, शिंदे जी एक पोजीशन बन गई, अब हमको कितनी मिलेगी।
हम्म। शिंदे।
बीजेपी जो अपने आप को डोमिनेंट देख रही थी कि हम डोमिनेंट पार्टी हैं, सौ से ज़्यादा हैं, उनके जो चीफ मिनिस्टर रहे आज डिप्टी चीफ मिनिस्टर के रूप में वही पीछे बैठो, तो वो भी वैसे ही एडजस्टमेंट कर रहे हैं, वैसे ही पहल कर रहे हैं।
जी।
हर, हर पार्टी में वही चीज़ होता है। यहाँ हम भी आपस में सबसे पहले लोगों का विश्वास लेना,
जी।
साथ में हैं, साथ में काम करेंगे। इसके पहले मैंने नहीं देखा कि प्री पोल
हम्म।
आपके प्रोग्राम्स डिक्लेयर हो रहे हैं। ये post poll common minimum programme इत्यादि बनाए जाते थे।
हम्म।
तो जो एमवीए की बात आपने की कि इसकी अंदर की स्थिति क्या है, अगर छः तारीख को आप देखेंगे कि एक कॉमन प्रोग्राम सामने प्रेजेंट किया जाता है तो अपने आप में मैसेज पर्याप्त होना चाहिए कि ये अलायंस कितना साथ में जुड़ा हुआ है और क्या-क्या करना चाहता है।
आखिरी दो सवाल, उसमें से एक महत्वपूर्ण यह है कि आप अभी कह रहे थे कि नेशन वाइज पिक्चर देखना चाहिए। नेशन वाइज पिक्चर ये दिखलाता है कि मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, हरियाणा हो, जहां कांग्रेस काम कर रही थी, कुछ जगह उनकी सरकारें भी थी, फिर भी कांग्रेस वो जगह रिटेन नहीं कर पाई और भाजपा को वहां सत्ता हासिल हो गई। तो क्या महाराष्ट्र की लड़ाई आप किस नजरिए से देखते हो, क्योंकि फिर ऐसा होगा तो ये तो एग्जिस्टेंशियल हो गए।
नेशन वाइड पिक्चर मैंने नहीं कहा था, मैंने कहा था कि पूरा पिक्चर देखना चाहिए जिसको पूरा देश देख रहा है।
ओके, पूरा पिक्चर, ठीक है। <laughs> ठीक है, ओके।
हम लोग जो बात करें
तो कांग्रेस को तो देश देखना है पूरा।
पूरा देश जिस चीज को देख रहा है, तो यहाँ भी वही स्थिति बनती है कि महाराष्ट्र के संबंध में आपने अगर पूछा तो हमारे जो एक्सपीरियंसेस दूसरे जगह हुए वो हमको सीख भी देते हैं।
हम्म। जी।
हमारी मीडिया जो इंडिपेंडेंटली काम करके सर्वे करती है, सर्वे एजेंसीज है जो इंडिपेंडेंटली काम करते हैं, हम पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं मानते हैं उनको, मान लीजिए कभी-कभी दूसरी बातें आती है पर हम कह रहे नहीं मानते।
हम्म। हम्म।
उनका इंडिपेंडेंट असेसमेंट छत्तीसगढ़ के लिए क्या था? वन साइडेड कांग्रेस आ रही है।
हम्म।
उनका असेसमेंट हरियाणा के लिए क्या था?
हम्म।
वन साइडेड कांग्रेस आ रही है। कहीं ना कहीं कमी रह गई। तो हमको छत्तीसगढ़ के चुनाव के बाद भी मौका मिला देखने का।
जी।
मध्य प्रदेश में कश्मकश है, बहुत नज़दीक का चुनाव है।
हम्म।
ये मीडिया का असेसमेंट, मीडिया यानी जो पोलस्टर्स हम लोग कह रहे हैं या सर्वे, एग्जिट पोल या असेसमेंट जो कंपनियां करती हैं कि बहुत क्लोज है, कांग्रेस की गवर्नमेंट यहाँ बन सकती है, तो एकदम से 160 हो गया, बीजेपी 160 प्लस कांग्रेस 70 के आसपास रह गई।
Exit polls.
तो ये सारे असेसमेंट्स में जो दूसरे भी करते हैं वहां भी अगर चूक होती है, आपने अगर असेसमेंट किया कि हरियाणा में कांग्रेस आ रही है और उसमें कमी आ गई, तो आप रीअसेस करोगे।
हम्म। हम्म। जी।
आप महाराष्ट्र को जब आप असेस करोगे, झारखंड को असेस करोगे, तो आप और केयरफुली करोगे। कांग्रेस भी वही करेगी।
हम्म।
हमने भी असेसमेंट किया, कहीं चूक हुई, क्या-क्या कमियां आई, तो वो कमी यहाँ नहीं दिखनी चाहिए।
जी। ओ।
हो सकता है हरियाणा में हमने इतना पहल नहीं किया जितना आज महाराष्ट्र में कर रहे हैं, लोगों तक पहुंचने का, रीच आउट करने का, कितना सक्सेस, कितना सक्सेस मिला नहीं मिला अपने जगह है, लेकिन ये एफर्ट क्या उतना हरियाणा में होते हुए दिखा
हम्म। ये डिटेलिंग करने की बारी है। हम्म।
नहीं था। तो आज जितना reach out Congress party senior leaders के माध्यम से कर रही है अपने साथियों में, जहां की नाखुशी है, 102 ही सीट मिले ना, ये 102 में से 186 सीट तो बच गए जो कांग्रेस के लोग कहते हैं कि हमको 288 में मिलना है, वहां भी देखना, ये 102 में जिनको टिकट नहीं मिला वहां भी देखना।
हम्म। हाँ। हम्म।
हमने उतना, मुझे नहीं लगता है कि हरियाणा में इस बात में एफर्ट किया जितना हम महाराष्ट्र में कर रहे हैं। तो अब इसके बाद में आज 3 बजे के बाद में जो सिचुएशन बनेगा कि कौन अब मैदान में बचे, वो फाइनल नहीं है, वो वहां तक की पोजीशन बनेगी, फिर उनको फिर भी हम कोशिश करेंगे।
वही फाइनल वहाँ। ओके।
फिर भी कोशिश करते रहेंगे, नहीं कि छोड़ दिया हमने कि जाओ, अभी भी कोशिश करेंगे चुनाव तक।
हम्म।
तो ये हो सकता है दूसरे जगहों में हमने उतना नहीं किया क्योंकि हम भी उस नैरेटिव में आ गए कि कांग्रेस तो आ ही रही है, कांग्रेस तो आ ही रही है।
उतना
गेन हुआ, वोट शेयर गेन हुआ, बीजेपी का वोट शेयर गिरा, लेकिन 0.85% का जो अंतर रह गया वो बीजेपी के पक्ष में चला गया।
हम्म। दस जगह वहाँ पे हरियाणा में भी इशू हो गई। ओके, अठारह जगह।
18 जगह कम से कम बहुत नॉमिनल अंतर से रह गया।
हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया। अब कांग्रेस पिछली जो उनकी गलतियां हुई हैं वहां से आगे जाते हुए महाराष्ट्र का चुनाव जो है उसको स-, अ, फेस करने वाली है। अलग-अलग जगह, जैसे मैंने कहा कि कई जगह डैमेज कंट्रोल शुरू है, कई जगह प्रचार शुरू हो गए हैं, कई जगह और भी मुद्दे आ रहे हैं, लेकिन पूरे देश के कांग्रेस के नेता अब महाराष्ट्र में यहाँ आए हैं और यहाँ अलग-अलग तरह की नए समीकरण बनाए जा रहे हैं। आज शाम को फॉर्म वापस लेने के, अ, चार बजे तक आखिरी ये डेडलाइन है, उसके बाद क्या होता है वो देखना अहमपूर्ण रहेगा। और महाराष्ट्र की सियासत कांग्रेस हो या फिर एम वी ए हो, कहाँ तक लेके जाती है इस सभी को, वो भी देखना महत्वपूर्ण रहेगा। कैमरा पर्सन गोपाल हरने के साथ मैं ओमकार बाबले, Aaj Tak, पुणे।